जय श्री महाकाल, आप सबका बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे अगर मेष राशि वालों का सूर्य तृतीय स्थान में जाकर बैठा है उनकी जन्म कुंडली में तो किस प्रकार का उन्हें फल करेगा, क्या शुभ प्राप्त होगा, क्या अशुभ फल प्राप्त होगा और किस प्रकार का उनके जीवन में सूर्य पर प्रभाव पड़ेगा। इन सभी विषयों के विषय में आज हम विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। आप चैनल पर हैं, वीडियो को देख रहे हैं तो Subscribe जरूर कर दीजिए, Bell Icon को भी दबाइए जिससे आने वाले सभी वीडियोस की Notification फटाफट से आपको प्राप्त हो सके। चलिए बिना विलंब किए हम वीडियो को प्रारंभ करते हैं। और जैसा कि मेष राशि वाले जो जातक हैं, तो हमने पिछले वीडियो में मेष राशि वाले जातक के सूर्य का लग्न में प्रभाव पढ़ा और दूसरे भाव में भी सूर्य कैसा फल करता है इस विषय में भी हमने जाना है। आप जो है प्ले लिस्ट में जाकर इस वीडियो को, पिछले वीडियो को देख सकते हैं। और इस वीडियो में हम बता बात करेंगे आज कि तृतीय भाव में मेष राशि वाले जातकों का सूर्य कैसा फल करता है। तो प्रारंभ करते हैं। यदि मेष राशि वाले जातकों का सूर्य जन्म कुंडली में तृतीय भाव में अगर विराजमान है तो जातक साहसी होता है। जी हाँ, ऐसे जातक के अंदर काफ़ी साहस होता है, बहुत हिम्मत वाला होता है, वह किसी भी कार्य को बड़े अच्छे से करता है और बहुत ही हिम्मत वाला होता है। ऐसे व्यक्ति जो है झगड़ालू होते हैं और लड़ाई झगड़े में काफ़ी एकदम आगे आ जाते हैं। इन्हें पहलवानी करने का बहुत शौक होता है, शारीरिक बनावट काफ़ी अच्छी होती है, शरीर से हष्ट-पुष्ट होते हैं, अच्छे और बलवान शरीर के ऐसे जो जातक होते हैं वह स्वामी होते हैं, पराक्रमी होते हैं, राज कर्मचारी भी होते हैं। जी हाँ, ऐसे जो जातक होते हैं वह सेना नायक होते हैं, सैन्य क्षेत्र में बड़े अच्छे पद पर विराजमान होते हैं और ऐसे जातकों को युद्ध आदि में भाग लेने का बहुत ही ज़्यादा इनका मन होता है। युद्ध में या रण क्षेत्र में यह अपनी अपना शत प्रतिशत योगदान देते हैं और विजय भी ऐसे जातक प्राप्त कर लेते हैं। किंतु तृतीय भाव में सूर्य जो है मेष राशि वाले जातकों के लिए भाई के लिए कष्टदायक माना जाता है, अर्थात भाई का सुख जातक को प्राप्त नहीं होता है और भाई के लिए कष्टदायक होता है। और ऐसे जो जातक होते हैं जिनका सूर्य तृतीय भाव में है और वह मेष राशि के हैं, तो ऐसा जातक संभोग का बड़ा प्रेमी होता है, रति प्रिय होता है और रति प्रिय होने के साथ साथ संभोग कौशल उसके अंदर बहुत ज़्यादा होता है। वह और नित्य नए तरीके से जो है रति क्रिया करने में आनंद रख आनंद की अनुभूति करता है और परदार आसक्त दूसरे की पत्नी में ऐसे जो जातक हैं वह आसक्त होते हैं या पराई स्त्री में अपने मन को लगाते हैं। इस तरह के बहुत लोलुप होते हैं, अभिमानी भी होते हैं। जी हाँ, ऐसे जातकों के अंदर अभिमान भी काफ़ी होता है, पर उपकारी भी होते हैं। अपने साथियों का, अपने बंधुओं का सहयोग भी बहुत अच्छे से करते हैं और रिश्ते को या और व्यवहार को बड़ी कुशलता पूर्वक निभाते हैं। ऐसे जो जातक होते हैं वह तृतीय भाव पर अगर उनके पाप प्रभाव होगा या पाप ग्रह की दृष्टि या युति होगी तो अस्थिर चित्त वाले भी ऐसे जातक होते हैं। उनका जो मन है वह अस्थिर होता है, कुछ आलसी प्रवृत्ति भी ऐसे जातकों में होती है। यदि शुभ प्रभाव होगा तो ऐसे जातक जो है कार्य में पहल करने की क्षमता रखते हैं, लेकिन यदि पाप प्रभाव होगा और कमजोर अगर वह भाव होगा तो ऐसे जो जातक होते हैं वह आलसी प्रवृत्ति के होते हैं।
और बातूनी होते हैं, बात करने का बहुत शौक, और ऐसी बात करते हैं जिसका कोई अर्थ नहीं है, या गप्पे मारने का इन्हें बहुत शौक होता है। बहुत बहुत ऊंची बातें करना, एक बहुत लेवल की बातें करना, लेकिन अगर हम बात के पीछे की वो देखते हैं तो वहाँ कुछ भी नहीं होता है, सिर्फ बात करने का इनको शौक होता है, बड़ी बड़ी बातें करते हैं। रिश्वत लेने वाला भी होता है। जी हाँ, यदि पाप प्रभाव होता है तो रिश्वत खोरी में भी ऐसे जातक बहुत आगे होते हैं। कमीशन खोरी का बड़ा कार्य करते हैं ऐसे जो जातक हैं। कटमनी, जी हाँ, कटमनी लेने का बड़ा इनका स्वभाव बन जाता है। और ऐसे जो जातक होते हैं, यदि तृतीय भाव पर पाप प्रभाव है, सूर्य विराजमान है, तो ऐसे जातक कर्ण के रोगी होते हैं, कान के रोगी होते हैं। कान के रोगी होने का अर्थात है कि भाई किसी भी प्रकार का कर्ण रोग हो सकता है, कान में कोई दिक्कत हो सकती है। लेकिन कर्ण रोग का एक और अर्थ यहाँ पर लिया जाएगा कि भाई कान के काफ़ी कच्चे होते हैं। अगर किसी ने इन्हें कोई बात पहले कह दी तो कह दी तो यह उसी बात पर विश्वास करके जो है बिना सोचे विचारे कार्य करने लग जाते हैं। और कई बार ऐसा देखा जाता है कि कान के बहुत कच्चे होते हैं, अगर किसी ने कुछ कह दिया तो उसी बात को सत्य मानकर और वाद विवाद में उतर आते हैं। इसी कारण इनका जो जीवन है वह कष्टप्रद हो जाता है, लड़ाई झगड़े की बहुत स्थिति इनके जीवन में बन जाती है। तो तृतीय भाव में सूर्य जो है ज़्यादा अधिक अच्छा फल नहीं करता है अगर वह पाप प्रभाव में हो। लेकिन यदि वही सूर्य शुभ प्रभाव में हो, शुभ ग्रह से युत हो, तो ऐसे जातक को सूर्य जो है राजयोग की तरह कार्य करता है। ऐसा जातक काफ़ी पराक्रमी होता है, बलवान होता है और काफ़ी अच्छा होता है और जातक को काफ़ी लाभ भी प्राप्त होता है। और मेरे द्वारा दी जानकारी अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, Bell Icon को भी दबाइए, जिससे आने वाले सभी वीडियोज़ की Notification आपको प्राप्त हो सके। जय महाकाल।